Question number 12, 11.1, to warn ships for under water rocks a light house spread a red coloured light over a sector of angle 80 degree. कितने डिग्री पर? 80 डिग्री का सेक्टर, मतलब अगर शिप हो गए, अभी शिप को पूरी तो नहीं बना पाऊंगा मैं, सामने का भाग बना दिया, ठीक है, बाकी वो पूरी शिप बनी होगी उधर, सामने का भाग, वो भी नीचे का, ऊपर से शिप बनी होगी ऐसे। यहाँ पर रेड कलर लाइट निकलता है, कितने कितने डिग्री का सेक्टर, यहां से बना रहा हूं 80 डिग्री, ये पूरा है, कितने डिग्री का? 80 डिग्री का। ये ऐसा डायग्राम है नहीं, उसको समझो ऐसा सामने से ऐसा फैलता होगा वो लाइन से। क्वेश्चन आगे दे रहा है of diameter, sorry of distance 16.5, मतलब 16.5 किलोमीटर तक की उसकी रेंज है। Find the area of the area of the sea over which the ships are warned. Hindi में सुनो फिर इंग्लिश में और अच्छे से बताता हूँ। जहाजों को समुद्र में जल स्तर के नीचे स्थित चट्टानों की चेतावनी देने के लिए एक लाइट हाउस 80 डिग्री कोण वाले त्रिज्यखंड में 16.5 किलोमीटर की दूरी तक लाल रंग का प्रकाश फैलाता है। लाल रंग का प्रकाश फैलाएगा और ऐसा अगर एक लाइट निकल रहा होगा तो 80 डिग्री का एंगल सिर्फ, और डिस्टेंस कितना, 16.5 किलोमीटर का डिस्टेंस, वहां तक वो चेक करेगा किसी प्रकार का कोई रुकावट तो नहीं है। फिर आगे दे रहा है समुद्र के उस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसमें जहाजों की को चेतावनी दी जा सकती है। चेतावनी के लिए एक लाइट, लेजर लाइट जैसा भेजा जाता है ताकि कोई भी पर्वत, पहाड़ या छोटा टुकड़ा कुछ ऐसा है तो नहीं, ताकि जहाज आसानी से निकल जाए। समझ आया? एरिया ऑफ सेक्टर पर निकालना है। क्वेश्चन नंबर 12, 11.1 जो फाइंड करना है नीचे से लिखना, फाइंड that, मैं ए लिख रहा हूँ, क्वेश्चन में से लिखना है। क्वेश्चन में क्या लिखना है? क्वेश्चन लिखना है समुद्र के उस भाग का क्षेत्रफल जिसमें जहाजों को चेतावनी दी जा सके, यहां लिखोगे। इंग्लिश में क्या लिखोगे? इंग्लिश में लिखोगे area of the sea over which the ships are warmed, warned, sorry warned, ठीक है, वार्न करना है। गिवन क्या है? गिवन डिस्टेंस, और ये डिस्टेंस जरूर लिखा हुआ है, दूरी जरूर लिखी हुई है, लेकिन हम यहाँ क्या लिख देंगे? रेडियस। रेडियस मतलब त्रिज्या, त्रिज्या कितनी? 16.5 किलोमीटर। एंगल थीटा कितना दिया है? 80 डिग्री। कुछ नहीं, ए निकालना है डायरेक्ट, जो यहाँ पर फाइंड दैट में लिखोगे वो यहाँ पर लिख लेना। Area equal formula theta by 360 into pi r square, same formula. Sector बोल रहा है वो सेक्टर निकालना है, theta by 360 into pi r square. Theta कितना है? 360, थीटा 80 है, ये 360, पाई की वैल्यू 3.1, Into R square, are कितना? 16.5 का स्क्वायर। सॉल्व कर लें, जीरो से जीरो, टू से फोर टाइम, टू से एटीन, टू से टू टाइम, टू से nine, two by nine, two by nine into three point one four into sixteen point five into sixteen point five, सोलह दशमलव पाँच, सोलह दशमलव पाँच गुणा करो, पच्चम पच्चीस और सोलह गुणे सत्रह कितना आएगा? Two seven two two five और टू डिजिट्स के बाद decimal two seventy two point two five. किसका आया? इन दोनों का मल्टीप्लाई करने पर टू बाय नाइन। अच्छा यहाँ इन दोनों का मल्टीप्लाई कर लो, three point one four into two, दो चौके आठ, दो एकम दो, दो तिया छः, इंटू इन दोनों का मल्टीप्लाई करने पर दो सौ बहत्तर दशमलव दो पाँच पूरे के बटे में नौ, इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, दो सौ बहत्तर दशमलव दो पाँच गुणित छः दशमलव दो आठ। हिंदी में कर रहा हूँ, आठ पंचे चालीस के जीरो कैरी चार, आठ दूनी सोलह और चार बीस का जीरो हासिल का दो, आठ दूनी सोलह और दो अठारह के आठ हासिल का एक, आठ दो छप्पन और एक अट्ठा एक सत्तावन के साथ हासिल का पाँच, आठ दूनी सोलह और पाँच तेरह, सॉरी सोलह और पाँच इक्कीस, दो पंचे दस का शून्य हासिल का एक, दो दूनी चार और एक पाँच, दो दूनी चार, दो सात चौदह के चार हासिल का एक, दो दूनी चार और एक पाँच, छः पंचे तीस का जीरो हासिल का तीन, छः दूनी बारह और तीन पंद्रह के पाँच हासिल का एक, छः दूनी बारह और एक तेरह के तीन हासिल का एक, छः सात बयालीस और तिरतालीस के तीन हासिल का चार, छः दूनी बारह और चार सोलह, जीरो जीरो, आठ पाँच तेरह के तीन हासिल का एक, पाँच छः चार दस, सत्रह के सात हासिल का एक, तीन चार चार आठ और एक नौ, पाँच और तीन आठ और दो दस का शून्य हासिल का एक, छः सात एक का एक, दो और दो चार संख्या के बाद दशमलव, दो और दो चार संख्या के बाद दशमलव, one seven zero nine point seven three zero zero by nine divide करना है, ये दोनों जीरो हटा दो, एक तो आंसर ये आ सकता है, ठीक है, आ सकता है। अभी डेसिमल है, डिवाइड करके चेक करते हैं, डिवाइड में नहीं, डेनोमिनेटर में नहीं आ रहा है, हाँ हाँ डेसिमल में आ जाएगा, one seven zero nine point seven three divide करें नौ से, नौ एकम नौ, सत्रह में से नौ जाएगा कितना बचेगा? आठ, जीरो, नौ आठ बहत्तर, बचा आठ, उतारा नौ, नौ नौ इक्यासी, नौ में से एक गया आठ, डेसिमल मिल गया, सात उतार दिया, फिर इक्यासी, छह, तीन उतार दिया, नौ सात ही तिरसठ, चेक करें, 189.9 किलोमीटर का स्क्वायर, पूरा पूरा है, समझ आया? क्लियर है क्वेश्चन? क्वेश्चन अच्छे से बनाइए, डायग्राम क्वेश्चन का नहीं है, डायग्राम मत बनाना। सिर्फ समुद्र के अंदर जो शिप होती है उससे एक लाइट निकलता है जो सिर्फ रुकावट है कि नहीं इसका सिग्नल बताता है, वार्न करता है कि आगे, और उसकी कितनी लेंथ है, 16.5 रेंज है किलोमीटर की, तो उतना सेक्टर और 80 डिग्री तक ही घूमता है वो ऐसा। क्वेश्चन नंबर लिखे 13, a round table cover has 6 equal design as shown in figure. Diagram दिया है और 6 इक्वल डिजाइन दी हुई है। Circle 6 डिजाइन बना लो, 1 2 3 4 5 और ये 6, ये 6 डिजाइन बनी हुई, ये वाली कवर है, हिंदी में मेज पोस्ट, उसकी 6 डिजाइन बनी हुई है वाली, 6 डिजाइन। अभी 6 डिजाइन बनी है तो हम सेंटर से अगर इनको मिला दे तो सेक्टर बन जाएँगे हमारे लिए, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, ठीक। आगे radius of its cover is 28 centimetre, ये जो रेडियस है 28 सेंटीमीटर, ये भी कितना 28 28 28 28। आगे find the cost of making the design at the rate of 0.35 per centimetre square. Find करना है cost of design at the rate of 0.35 per centimetre square, zero दशमलव तीन पांच रुपए, जीरो दशमलव तीन पांच रुपए पर सेंटीमीटर स्क्वायर पर। गिवन क्या है हिंदी में, जीरो दशमलव तीन पांच रुपए प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर की दर से डिजाइन का खर्च। गिवन है रेडियस त्रिज्या कितनी दी है 28 सेंटीमीटर। अच्छा पार्ट कितने दिए, भाग, भाग कितने दिए 6, तो थीटा इक्वल क्या जाएगा 360 बाय 6, 60 डिग्री का एंगल बन जाएगा। थीटा निकालना जरूरी था। कितने डिग्री का एंगल हो गया सेंटर पर 60 डिग्री। अब देखो करना कैसे, मैं एक अलग बना रहा हूं, इसको अलग बनाया। जब हम सेक्टर वाला फॉर्मूला लगाएँगे, पूरा सेक्टर वाला theta by 360 into pi r square, sector वाला फॉर्मूला लगाएँगे तो हम, हम जब सेक्टर निकालेंगे, फाइंड करेंगे, तो उस सेक्टर में क्या आएगा, पूरा भाग आएगा, ये वाला, ये सेक्टर में पूरा भाग आएगा।
लेकिन सेगमेंट अलग होता है। ये नीचे का सेगमेंट जो कॉर्ड बनाती है, ये भाग होगा नीचे का सेगमेंट। तो पूरे सेक्टर में से ये वाला जो भाग बन रहा है, ये जिसको मैं नाम दे देता हूं ओ ए बी, इसको आप ट्राइंगल बोलो ओ ए बी, और ए सी बी को आप सेगमेंट बोलोगे, ए सी बी को सेगमेंट बोलोगे, ए ओ बी को ट्राइंगल बोलोगे। तो पूरे सेक्टर में से ट्राइंगल मिटा दोगे तो आपके पास सेगमेंट आ जाएंगे। सेगमेंट मतलब वृत्तखंड। और कितने वृत्तखंड? एक दो तीन चार पांच छह, छह वृत्तखंड। तो पहले पता लगाना पड़ेगा ट्राइंगल कौन सा है। सेंटर का एंगल तो पता चल गया कितना है, 60 डिग्री। अब यहां पर मैं लिख रहा हूं समझना, क्योंकि हम एक सेगमेंट का एरिया निकाल के छह का मल्टीप्लाई कर देंगे तो छह डिजाइन आ जाएगी हमारे पास। हमको डिजाइन, डिजाइन जो है उसका ही खर्च निकालना है, अंदर के भाग का खर्च नहीं निकालना है, डिजाइन डिजाइन का खर्च निकालना है। तो सिर्फ सेगमेंट, हिंदी में हम बोलते हैं वृत्तखंड, छह सेगमेंट, तो छह का मल्टीप्लाई कर देंगे, एक दो तीन चार पांच छह। इसके लिए पहले हम पता लगाते हैं ट्राइंगल कौन सा है। चूंकि since O B equal O A equal 28 centimetre, क्योंकि रेडियस है, then rule of isosceles triangle, समद्विबाहु त्रिभुज के नियम से, समद्विबाहु त्रिभुज का नियम क्या है, बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। तो ये अगर भुजा बराबर है तो ये वाला एंगल इसके इक्वल है, ये भी एक्स ये भी एक्स, तो मैं angle A equal angle B equal X लिख देता हूं। कोई डाउट? हमको पता है sum of all three interior angle in triangle equal 180। Hindi में त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होगा, 180 अंश। ये सेंटर का हमने एंगल निकाल लिया है, सेंटर वाला एंगल कितना है, 60। वैसे भी हमको समझ में आ रहा है कि वो इक्विलेटरल ट्रायंगल है। 60 x plus x, 60 plus x plus x equal 180, 60 plus 2x equal 180, 2x equal 180 minus 60, x equal 120 में x equal 60, तो तीनों 60। तो हमको बताना है इसको, सो करके बताना है क्वेश्चन में। 60 प्लस एक्स प्लस एक्स की इक्विलेटरल ट्रायंगल है, यह आ जाएगा 2x equal 180 minus 60, 2x equal 120, इससे कैंसिल किया 60, x equal कितना आ जाएगा 60। हम क्या बोल सकते हैं, ये x भी 60, ये भी 60, ये भी 60, A O A B, O A B is an इक्विलेटरल ट्रायंगल, समबाहु त्रिभुज है। ये इतना सब हमने यहाँ मेहनत की है इसलिए कि उसको आइसोसेलेस प्रूफ नहीं करना है, आइसोसेलेस तो है, समद्विबाहु है, इक्विलेटरल प्रूफ करना है, समबाहु, क्योंकि समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे। अब मैं एक लाइन में पूरा क्वेश्चन करूंगा, कहने का सेंस सेगमेंट निकालना है मेरे को, तो सेगमेंट के लिए पूरे सेक्टर में से ट्राइंगल को मिटा देंगे, मतलब घटा देंगे, तो सेगमेंट आ जाएगा, और छह का मल्टीप्लाई करेंगे तो छह सेगमेंट आ जाएंगे, पूरा का अलग अलग निकालने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो एरिया ऑफ सेगमेंट, एरिया लिखना ही, हाँ एरिया ऑफ सेगमेंट नाम लिख रहा हूं एसीबी, वृत्तखंड, वृत्तखंड एसीबी का क्षेत्रफल क्या करेंगे, area of sector, area of sector minus area of equilateral triangle. पूछ लेना यहां पर क्या लिखा है, इक्विलेटरल ट्रायंगल, trijyakhand ka chetrafal, trijyakhand ka chetrafal माइनस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल पूरा त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, और इसको बता दिया हमने समबाहु त्रिभुज है, तो इसका क्षेत्रफल पूरे त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल में से समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा देंगे, इतना भाग बचेगा, जिसको हम क्या बोलेंगे, सेगमेंट का क्षेत्रफल। फॉर्मूला लिख रहा हूं, theta by three sixty into pi r square. Formula लिख रहा हूं root three by four A square, A मतलब भुजा, हमारे लिए radius, theta by three sixty, theta कितना है sixty by three sixty into pi की जगह पर क्या बोला है, बोला है नहीं बोला। अच्छा वैसे भी आप ध्यान रखना, यहां पर कितना दिया है, ट्वेंटी एट दिया है रेडियस, नहीं बोला, रूट थ्री की जगह पर वन सेवन बोला है, ट्वेंटी एट दिया है ना रेडियस, तो सेवन से कैंसिल होता है, कौन सा सेवन, ये वाला seven, twenty two by seven से इसकी रेडियस कैंसिल हो जाएगी, इंटू ट्वेंटी एट का square minus root three by four A square, A कितना ट्वेंटी एट का स्क्वायर, जीरो से जीरो छह time, one by six into twenty two by seven into twenty eight into twenty eight minus one point seven by four into twenty eight into twenty eight. कोई डाउट? नो सर, ठीक है। सात से कितनी बार, चार बार, दो से कितनी बार, दो से कितनी बार, चार से कितनी बार, सात बार। गुणा करें, बाईस दूनी चौवालीस गुणित अट्ठाईस बटे तीन माइनस गुणा करें one point seven into seven, seven seven जा फोर्टी नाइन का nine carry one, seven four, seven one जा सेवन और फोर इलेवन, किस किस का मल्टीप्लाई किया, इलेवन पॉइंट नाइन इंटू कितना आ जाएगा ट्वेंटी एट, 11.9 point nine into twenty eight multiply करें, आठ नम बहत्तर के दो हासिल का सात, आठ एकम आठ और सात, पंद्रह के पाँच हासिल का एक, आठ एकम आठ और एक नौ, दो नम अठारह के आठ हासिल का एक, दो एकम दो और एक तीन, दो एकम दो, आठ और पाँच तेरह के तीन हासिल का एक, नौ और दस तीन, तेरह के तीन हासिल का एक, दो और एक तीन, एक डिजिट के बाद डेसिमल, एक डिजिट के बाद डेसिमल। इन दोनों का मल्टीप्लाई भी करना है अभी। कितना आया अभी आंसर नहीं आएगा, अभी टाइम है। Three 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 point two, इन दोनों का मल्टीप्लाई करके फोर से डिवाइड कर दे, थ्री से, थ्री से, थ्री से, थ्री से। Twenty eight into forty four, चार आठ बत्तीस के दो हासिल का तीन, चार दूनी आठ और तीन ग्यारह, गुणित दो एक एक, दो, दो और एक तीन, एक और एक दो, एक का एक, बारह सौ बत्तीस। कितना आ रहा है? बारह सौ बत्तीस बटे तीन, बारह सौ बत्तीस में किससे भाग दे दें? तीन चौक बारह, तीन, तीन एकम तीन, भाग नहीं जा रहा, जीरो दशमलव जीरो, तीन चंग अठारह, फिर दो हो जाएगा तीन चंग अठारह, तीन चंग अठारह, तीन चंग अठारह, चार सौ दस दशमलव छः माइनस तीन सौ तैतीस दशमलव दो, माइनस करना है। कोई डाउट है यहाँ तक? आंसर नहीं आया, आंसर अभी नहीं आया। हमको कॉस्ट निकालना है। कॉस्ट मतलब कितना पैसा खर्च डिजाइन बनाने में, और कॉस्ट जीरो दशमलव तीन पांच प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर पर खर्च है। तो पहले कितना एरिया ये तो निकालें। और अभी एक और चीज सेगमेंट है, मैं एक चीज एक्स्ट्रा कर देता हूं भाई, मैंने यहाँ किया नहीं है। हम यहाँ पर निकालेंगे area of, area of six segment, छह वृत्तखंडों का क्षेत्रफल, ठीक है। यहाँ एक का किया तो कुछ नहीं करो आप, किससे मल्टीप्लाई कर दो? सिक्स से। किसमें मल्टीप्लाई कर दो? सिक्स में, पूरे में, पूरे में किसमें मल्टी, किससे मल्टीप्लाई? छह से, पूरे में सिक्स से मल्टीप्लाई। आखिरी में एक काम करें, आखिरी में निकल लेंगे, इसको मिट-, मिटा दो, आखिरी में कर लेंगे, छह से मल्टीप्लाई कर देंगे तो छह वृत्तखंड का क्षेत्रफल, क्योंकि डिजाइन छह की चाहिए, एक की नहीं चाहिए। चार सौ दस में से घटा देते हैं, कितना? Three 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 point two, six में से टू फोर, टेन में से थ्री सेवन, नाइन में से थ्री, सॉरी टेन में से three seven zero, seventy seven point four. यहां तक कोई डाउट है क्या किसी को? अभी डायग्राम बुक में बना हुआ है, डायग्राम बुक में बना हुआ है, डायग्राम बना लोगे बुक में से? ये डायग्राम मिटा रहा हूं, थोड़ी जगह की आवश्यकता है हमको। अभी छह वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकालना है, कितने वृत्तखंड का क्षेत्रफल? छह। तो ये आखिरी में करेंगे भाई, यहां पर आखिरी में करेंगे। हाँ, एरिया ये पॉकेट हो गया, Area of six segment, छह वृत्त खंडों का क्षेत्रफल, तो यह जाएगा छह गुणित कितना निकाला है? सेवेंटी सेवन पॉइंट फोर, छह चौक चौबीस के चार हासिल का दो, छह सात बयालीस दो चौवालीस के चार हासिल का चार, छह सात बयालीस और चार छियालीस, एक पॉइंट के बाद डेसिमल सेंटीमीटर का स्क्वायर। यहाँ तक कोई डाउट है? छह वृत्तखंड, छह डिजाइन जो दी है उसका क्षेत्रफल निकाला। अब हमको निकालना है कॉस्ट। कॉस्ट मतलब खर्च। खर्च कितना था? जीरो दशमलव तीन पांच रुपए प्रति सेंटीमीटर का स्क्वायर। तो किस पर खर्च निकालना है हमको? Cost on four six four point four centimetre का स्क्वायर। तो यह जाएगा four six four point four into zero point three five, हमारा आंसर आएगा रुपए में। मल्टीप्लाई करते हैं four six four point four into zero point three five, Hindi में पांचों के बीस का जीरो हासिल का दो, पांचों के बीस और दो बाईस के दो हासिल का दो, पांच के तीस और दो बत्तीस के दो हासिल का तीन, पांच के बीस और दो तीन था, तीन था क्या? फिर से तीन, तीन चौ, पांच चौके बीस का जीरो हासिल का दो, बाईस के दो हासिल का दो, पांच के तीस और दो बत्तीस के दो हासिल का तीन, पांच के बीस और तीन तेईस, तीन चौक बारह के दो हासिल का एक, तीन चौक बारह तेरह के तीन हासिल का एक, तीन चंग अठारह और एक उन्नीस के नौ हासिल का एक, तीन चौक बारह और एक तेरह गुणित जीरो एक दो तीन चार, जीरो दो और दो चार, तीन दो पाँच, नौ और तीन बारह के दो हासिल का एक, तीन दो पाँच और एक छः, एक का एक, एक दो तीन, एक दो तीन, सिर्फ कितने रुपए? एक सौ बासठ दशमलव पाँच चार रुपए। समझ आया क्या? आंसर आया? आंसर आया one sixty two point, point के बाद सिक्स एट। क्यों है पता है? क्योंकि यहां पर हमने क्या किया है, कहां पे सिक्स सिक्स नहीं लिखा, एक ही सिक्स लिखा है। कहां पे? हाँ वो हटा दिया मैंने, जब बार बार छह आ रहा था तो हमने एक ही बार लिखा, दो बार लिखते तो परफेक्ट जो है वो लिखा था, कोई दिक्कत नहीं हमारे पास डेसिमल के बाद।